आज हम आपको बताएंगे कि कोरोना वायरस के लिए जो सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव है Kahwa. तो हमने इसका बहुत इस्तेमाल किया, इससे बहुत फ़ायदा हुआ। इसमें हम इस्तेमाल कर रहे हैं 2 मोटी इलायची हैं, दालचीनी और लौंग, प्लस हम थोड़ी सी कलौंजी आप ले लें, कोई ये 20 एक दाने होंगे, और प्लस हम ले रहे हैं हल्दी। साथ में हम एक चम्मच शहद का भी इस्तेमाल कर लें तो इससे आपको फ़ायदा होगा। ये हम 3 चीज़ों का Kahwa बनाएंगे। अभी मैं Kahwa बनाने शुरू कर रहा हूँ। मैंने इसको इस्तेमाल किया था, मुझे इससे बहुत फ़ायदा हुआ और मेरा कोरोना वायरस एक 1.5 हफ्ते बाद नेगेटिव आ गया था। ये 2.5 कप पानी इस्तेमाल करें, बाकी वही चीज़ें। अब इसको हम बॉईल करेंगे और उसके बाद हम Kahwa तैयार करके आपको एंड पे वीडियो दिखाएंगे शहद के साथ। ये सारी चीज़ें डाल दी गई हैं, लौंग, दालचीनी, मोटी इलायची, और अगर नमक इस किसी ने इस्तेमाल करना नहीं तो हल्दी आपकी इम्यूनिटी बहुत बेहतर करती है। हल्दी, प्याज का इस्तेमाल करें, कच्ची प्याज खाएं, प्लस आप सब्ज़ी खाएं, सब्ज़ी से विटामिन सी बहुत बढ़ता है। आम खाएं, आजकल आम आ रहे हैं, आम से भी आपका विटामिन सी और इम्यूनिटी लेवल बेहतर होगा। ये Kahwa तैयार हो गया और इसको ये एक कप बन गया है। 2.5 कप इस्तेमाल किए तो हमने फिर इसका एक कप बनाया। इसको पिएँ आप, ज़रूर फ़ायदा होगा, आपकी इम्यूनिटी लेवल बेहतर होगा इससे। नहीं जी, Kahwa तैयार हो गया हमारा। इसके साथ हमने लेमन और शहद को इस्तेमाल लाजमी करना है, इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। मैंने इसका ज़रूर इस्तेमाल किया और मुझे इससे बहुत फ़ायदा हुआ। मेरा 1.5 हफ्ते में ही कोरोना टेस्ट नेगेटिव आ गया था और मुझे सिम्टम्स भी नहीं आए थे। और ये Kahwa अभी आपको इसमें हम दिखाता हूँ। लें जी, ये Kahwa तैयार हो चुका है। साथ में लेमन का इस्तेमाल करें, इससे ये होगा आपकी विटामिन सी जो आपके बॉडी में कमी हुई हुई है, जिससे आपकी इम्यूनिटी बूस्ट होती है, तो वो आपकी बेहतर हो जाएगी। प्लस इससे आपका कोरोना टेस्ट भी अल्लाह के हुक्म से नेगेटिव आएगा।